आपका प्रश्चानल जाए और दोट जाए यूटीब चैनल आपका स्वागत है शिर्मत भोगत गीता में वर्न है अखरकार मिश्च के बाद आत्मा कहा जाती है ऐसा माना जाता है कि मानव श्रीर निश्वर है जिसने जनम लिया है और उसे एक ना एक दिन प्राण जाते ही पड़ते हैं बले मनुश कोई अधने जीवन प्राणी से हो या सो वश्च से भी ज़्यादा हो वश्च से अधिक क्यों नहो जी लेने के बाद उसे अपने श्रीर को छोड़ता वापस परमात्मा के शरन में जाना पड़ता है याने परमात्मा के पास वो आत्मा के पास जाना पड़ता है आत्मा को वो आत्मा जो है श्री परमात्मा के पास आई है और परमात्मा के पास ही लोड़ जाती है यदिपी इस सच से हमें सभी भली बांती प्रचित हैं लेकिन मित्तू को प्रशाद जब शव की अंतिम विदाई दे जाती है तो ऐसे में आत्मा का क्या होता है ये बात हमारे मन में प्रशन उठता है कभी कोई नहीं समझ पाया कि एक बार अपने शेरीर को त्यागने के बाद वापस शेरीर में प्रतिवरिद होना संबव है इसलिए मौत के बाद दुनिया कैसी है अभी तक ये रहसे बनावाए याने कोई इसी गुत्वी को ना सुलजा पाया है ना सुलजा पायेगा किसे कहानियों में ये फिर से अफ़ाओं में तो मौत के प्रशाद आत्मा को मिलन वाली यतना है फिर विशे सुद्दाओं के बारे में तो कोई बार सुना जा चुका है लेकिन पुकता और अभी तक कोई जान पाया है कि क्या वास्तों में इस दुनिये के बाद एक को ऐसी दुनिया है जहां आत्मा का सुरिक्षित कर रखा जाता है और अगर नहीं तो जीवन अन्थमें जाने के आत्मा का क्या चली जाती है वो आत्मा कहां चली जाती है पर आत्मा क्या है जीवन के अंत में जाने पर आत्मा चली जाती है ये तक अप्दोशा में श्रीमद भावध गीता में श्री बगवान श्री कृष्ण ने कहते हैं कि आत्मा अमर है उसको अंत नहीं होता है फिर सिर्फ शरीर ही रूपी वस्तर बदलती है वैसे तो कई बार आत्मा अमर यात्रा के विशे सुना जास चुका है लेकिन फिर ये है सबसे अधिक रुमाज जिगासा है से जुड़ावाय मिलता है आज तक कोई उत्सान जान नहीं पाया है कि परम आत्मा के पास लोटने के बाद आत्मा को पश्चे अभी तक गुत्ती बने हुए ना कोई से सुल जाया पाया है ना सुल जा पायेगा वेल अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक जुरूर करो चैनल को सब्क्राइब जुरूर करो अगर आप चाहते हो कुछ अगर कुछ विशे अच्छी जानकारी के कमें कुछ गलत अगर इसमेश देश दिया हो तो इसके लिए माफ़े चाहता हूँ मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद